कर देखें यहाँ पे जैसे आप यागत करते हो ठीक है तो वहां पे क्या करते हो आप वहां पर पहले एक नया कोजट्ञ करते हो ठीक है उसके बार फिर आप JSP में सबसे पहली फाइल प्रेफ्शन क्या होता है है इसको रखा हुआ है इंडेक्स डॉट सबसे पहले आपको क्या करना हुआ एक डॉक्मेंट क्रीट करना होगा यहां पर अब दोक्मेंट हमने क्रीट किया हुआ किस नाम से स्टुडेंट डॉट एक्सेमल यहां पर डिफाइन करना है कि क्या उसका स्ट्क्चर होगा तो स्टूडेंट के नदर ने डिफाइन क्या हुआ है रोल नंबर देन नेम ब्रांच एंड समेस्टर ठीक है तो यह इंफोर्मे षैड़न कितने स्टुडेंट को यह सिंगल स्टूडेंट कुलिए अग्र apples नेंट इस स्टुडेंट के डिपाइन करेंगे ओंडों आपको सेन ठीक है तो यह स्टूडेंट की यहां का इंफ़रमेशन स्टोर हो गई क्लिर अब देखो यह सिंपल एक्षमिल डॉक्मेंट है जिसको आपको क्या करना है बट यह रीट कब होगा जब यह सर्वर से क्रिक्वेस्ट आइगी जैसे हम लोग ने एजैक्स का प्रोग् बनाया हुआ है किए- एक tenho बनाया हुआ है, ठीक है इस a into algorithms को आ इढया हुए है अब या लिखा हुए है इंप टाइप को अष add क्रियेट और रख्शा हो सोव क्यो वो इसकी value की है, ओन्विक्ट पर क्या फंचन कॉल हो रहा है? डिस्प्ले, यानि कि हमें एक जावस्क्रिप्ट का फंचन डिफाइन करना होगा, किस नाम से डिस्प्ले, अब जैसा ही यहाँ पर बटन पर आप क्लिक करोगे, तो डिस्प्ले वाला function call होगा है कि यहां पर on click event लगाया हुगा है अब दिपो यहां पर जैसे आप display पर गए होगे display पर हो क्या रहा है display में हमने क्या किया है आपने एक xml http request को object create क्या किस नाम से my xml यह xml http request को object है यह वही same object है जो हम लोग ने Ajax के time पर use किया था जो कि asynchronous request भेज़ता था ठीक है फिर हमने क्या किया हमने इस particular object method call किया है open जिसमें लोग ने use किया है get method को और यहां पर क्या पास किया है student.xml जिस particular xml फाइल को read करना है और यहां पर इसकी जो property यह उसको set किया हुआ है false ठीक है अब जो हमने request यहां पर open किया हमने क्या किया उस object पर call किया send method को send क्या करेगा यह request वहां पर send करेगा ठीक है अब एक नया object आपने बनाया किस नाम से xml-str नाम से यह क्या करेगा यह जो بھی आपका response xml आ रहा है ऐसका यहां पर reference को store करता है खी게요 तो यहां पर क्या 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 myxml.response xml और इसका xml का response यहां पर store कर लिया अब क्या करना है यहां पर देखो यहां पर जो हमारा xml document है इसको अब एक बार प्रफर से देखो यहां पर suppose कर हमको name को read करना है name के अंदर क्या लिका हुआ है रवी, Sam and Daniel यह तीन जो नाम दिये हुए है उसको को read करना है तो अब हमने यहां पर क्या किया जो हमने xml str जो वनाया था variable उसका हमने क्या किया हमने उस पर call किया method कौह सा get elements by tag name जो xml का tag आपने बनाया हुआ जिस नाम से और यहां पर pass क्या कर दिया है उस tag का नाम और उसको store कर लिया आपने variable किसमे एक नाम देक वैरेबल उसमें आपने इसको store कर लिया है ठीक है अब आपने क्या किया जिरो से लेके x.length वो तक आपका कई सारी values आई उन भी हूँ आपे तो आपने क्या किया है लूप चलाया है और उसके बार आपने एक नया variable बनाय किस नाम से टी नाम से जिसमें आपने य आई डी य डी क्या किया टी वन डॉट वैलू काह से आईगी नीचे जो टेक फील आपने create की है इसकी वैलू आ जाएक इसमें टी में अब देखो अब आपको क्या करना है अब आपने क्या किया जेड एक नया variable मनाया है जिसमें x of i x यहाँ पर x क्या define क्या हुआ है जो सारे नाम उसमें आ गए होंगे ठीक है आई यानि कि कहा से शुरू होगा जीरो से जो सारे नाम लिश्टा गई होगी एरे के format में आई होगी उसका आपने क्या किया वन बई वन सारे names को fetch किया कैसे child node 0.value से आपने उसको क्या क्या है यह जो भी आपने name किया .node value और check किया कि क्या वो element found हुआ है कि नहीं यानि जो आपने फेच किया XML से और जो आपने यहाँ पे लिखा था क्या वो वहां से retrieve होके आया है कि नहीं आया है अकर वो आया है और वो same है जो आपने यहाँ पर provide किया है तो आप यहाँ पर alert कर रहे हो क जा element found ठीक है तो इसको एक बार run करके देखते हैं है कि पमानिस को भूल आपने पार में जापने गल झापने आपने यहाँ पार्माम से पनेखने लिएकश से कि अन्हाँ रखने यहाँ से तो शोल आपने जब हैं पहले एक नॉर्मल चेक करते हैं कि आ रहा है कि नहीं इस पे कुछ नहीं शो किया तो हमने दिया था भी नाम है क्या रवी रवी कैपिटल में है क्या ठीक है यहां पर यहां पर आपको चेंज करना होगा तो आपको चाहिए चाहिए होगा आप उसके को आप उसको कस्टमाइज कर रहोगे स्पेसिका कर दिया है यहां पर किसी और रहो नेन की लिए कि अना तौ अफ बाट करोंगे तो फिर वो कियुए एक्स तुमें का किया हुआ है को आपने है तो यह नेम ही चाहिए ठीक है अगर क्या अब आप नया वेरेब्र क्रिएट करोंगे और उसके बाद उसको आप फैट कर क्या हुआ है गल्याव?